नमस्कार, India News में आप सभी का बहुत स्वागत है। मैं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। दिल्ली के पूर्व स्वास्थ्य मंत्री सत्येंद्र जैन को सुप्रीम कोर्ट ने शुक्रवार को छह हफ्तों की जमानत दे दी है। ये जमानत मेडिकल के आधार पर दी गई है। 11 जुलाई को इस मामले में सुप्रीम कोर्ट अगली सुनवाई करेगा। सत्येंद्र जैन को 10 जुलाई को कोर्ट में स्वास्थ्य रिपोर्ट कोर्ट में जमा करने के लिए कहा गया है। सुप्रीम कोर्ट ने जैन को इस मामले में मीडिया से किसी भी तरह से कोई बातचीत या संपर्क नहीं करने के लिए कहा है। 18 मई को सुप्रीम कोर्ट ने मामले में ईडी को नोटिस जारी कर जवाब मांगा था। जैन 31 मई 2022 से हिरासत में हैं। 6 अप्रैल को दिल्ली हाई कोर्ट से जमानत याचिका खारिज होने के बाद उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में अपील की थी। गुरुवार 25 मई सुबह को आप नेता सत्येंद्र जैन तिहाड़ जेल के वॉशरूम में फिसल कर गिर पड़े थे। उन्हें सुबह दीनदयाल उपाध्याय अस्पताल में भर्ती कराया गया था। दोपहर करीब 12 बजे उनकी हालत बिगड़ने के बाद उन्हें लोक नारायण जयप्रकाश अस्पताल यानी कि एलएनजेपी में शिफ्ट कर ऑक्सीजन सपोर्ट पर रखा गया था। सुप्रीम कोर्ट ने जेल में बंद दिल्ली के पूर्व मंत्री सत्येंद्र जैन को अपनी पसंद के अस्पताल में इलाज कराने की अनुमति भी दे दी है और उनसे मेडिकल रिकॉर्ड पेश करने के लिए कहा है। कोर्ट ने कहा कि बाहर रहकर जैन किसी भी गवाह को प्रभावित नहीं करेंगे। अदालत की इजाजत के बगैर वो दिल्ली से बाहर नहीं जाएंगे। बेल के दौरान जो भी इलाज किया जा रहा है उसके दस्तावेज अदालत के सामने पेश करने होंगे। इससे पहले 18 मई को सुप्रीम कोर्ट ने ईडी को नोटिस जारी कर जवाब मांगा था। जैन 31 मई 2022 से हिरासत में थे। 6 अप्रैल को दिल्ली हाई कोर्ट से जमानत याचिका खारिज होने के बाद उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में अपील की थी। अब सत्येंद्र जैन जेल से बाहर आ गए हैं तो देखना होगा कि सुप्रीम कोर्ट के निर्देशों का वो पालन करेंगे या नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने उनसे मीडिया के सामने आकर इस मामले पर बयानबाजी करने के लिए मना किया है। आगे और भी ताज़ा जानकारी आप सभी तक पहुंचाएंगे। बने रहिए India News के साथ। धन्यवाद।